अपने लक्षे पर किंद्रित रहने का सबसे सरल और आसान तरीका कि आप अपने सांसों पर किंद्रित रहने सांसों पर सिर्फ अपने सांसों पर ध्यान लगाएगे आपका लक्ष आपके थाड़ आई में रहेगा आपके दिल में रहेगा आपके दिमाग में रहेगा आपकी आखों के सामने नास्ता रहेगा और सिर्फ हर कदम पे आप अपने लक्ष को अचीव करने के लिए काम कर रहे होंगे, मतलब वर्ग कर रहे होंगे, कर्मा कर रहे होंगे, और उसके लिए सोच रहे होंगे, उसके लिए एक्टिविटी कर रहे होंगे, आपका जो समय है किमती स मैं वो पता चलेगा उस समय को आप कितना आराम से कितने अच्छे तरीके से यूज कर रहे हैं आप उस समय को खर्च मत कीजिए इन्वेस्ट कीजिए यूज कीजिए क्या आप अपने पैसे को अपने धन को खर्च करते हैं अगर आप यह सोचते हैं कि पैसा खर्च करते हैं त तो इसका मतलब हो जाता है कि इसका आउट्पुट कई गुरा मिलने वाला है। खर्च करने का मतलब खतम हो जाना। और इन्वेस्ट करने का मतलब कि वो देना। कि खर्च करने का मतलब ब tenía वो देना आए आप आपने जब वो धिया तो ऊगगे गा उसकी फसर उगे गी वह इंवेस्ट किया तो कई मुनंब बढ़कर आएगा एक्जेंपल जैसे आप ठीक है आप बैंक में FD अपांट खुलते हैं और उसमें FD कर देते हैं एक लाख रुप है क्यों यही सोचकर करते हैं कि इन्वेस्ट कर रहा हूं दस साल बार यह दो लाख रुप है इसलिए तो इन्वेस्ट किया आपने कि यह बढ़कर आपको मिले थिक है ओके आपने एक मकान खरीदा दस साल बाद वह दोकर गवल हो जाएगा यह सोचा कि इन्वेस्ट किया मकान में आपने लोड करिच इन इनसारी जो मैं आपने इंवेस्ट किया, कि यह बढ़ कर मिलेगा, लेकिन जब आप एक शॉट खरीद ने जाते, जब आप चावल, डाल, आटा खरीद ने जाते हैं, तो कहते हैं, कि मैंने पैसे खर्च कर दिये, इंवेस्ट नहीं किया, मेरे पैसे खर्च हो गहे, आप कैसे कह सके हैं कि मेरे पैसे खर्च हो गए आपने तो जो शौर्ट खरीदी है वो शौर्ट के बदले में जो आपको respect मिलेगा confidence मिलेगा उस शौर्ट को पहन कर आप किसी जगह पर जाएंगे जो positive energy आएगी वो भी तो उस investment का result होगा every result of our investment हमारे सारे परडाम हमारे investment के ही होते हैं यानि कि जो हमें मिल रहे हैं अगर आप एक रद्दी फटे कुरा में शौर्ट को पहन कर जाते हैं अपने friends में party में कहीं भी तो कोई कहने वाला होगा तो तो कह रहेगा कितने rough शौर्ट पहनते हो जो आपका करीबी होगा कितना खराब पहनते हो फटा पुराना पहनते हो ठीक है वो नहीं कहता लेकिन आपको तो मालो मत्त है कि आप फटा पुराना शौर्ट पहने हुए है आपको bad feeling हो रही है आपकी negative energy negative हो रही है thought negative feeling negative हो रही है उससे आपका वेस्ट जा रहा है नुक्सान हो रहा है इसलिए फटे खुराने शौर्ट पैंक शौर्ट कपड़े बिल्कुरी न पढ़ी पहनिये रग्दी सिले-सिलाया घिसे-पिटे मत पहनिये आप भले सस्ते कम पैसे में खरी दिये लेकिन बिल जो फिलिंग मिलेगी जो आपको reply होगा वो सब investment का output होगा यह result होगा आपने investment कि यह 100 वीच वो खर्च नहीं किया इन्वेस्ट किया अगर आपने हर बार यही सोचा कि मैं invest कर रहा हूं कोई वी चीज invest कर रहा हूं तो उसका output मिल जाएगा इन्वेस्ट करने का मतलब कि जब आप यह वार भार द्यान लगाएंगे कि आप अपने अपने सांसो पर ध्यान लगाता कर रहा हैं यहने कि आप का जो बुइक सिर्फ उसी पर थ्यान लगाता है तो कर कर रहा है तो this is your investment यह आप कि अपने time का इनर्जी का इन्वेस्ट कर रहे हैं, थौट का इन्वेस्ट कर रहे हैं, एमोशन का इन्वेस्ट कर रहे हैं, और मनी का इन्वेस्ट कर रहे हैं, और जो कर्मा कर रहे हैं, उस कर्मा का इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो जो आपका लक्ष है, आपके कदमों में होगा, आपके कदम एक ऐसा तरीका है कि आप जो कुछ भी करिये हर चीज के लिए आप सिर्फ ये सोचिए कि मैं इंवेस्ट कर रहा हूं याले कि गोल अचीव करने के लिए इंवेस्ट कर रहा हूं आप कुछ भी कर रहे हैं तो इंवेस्ट ही कर रहे हैं इंवेस्ट का आउपट मिलता है तो कि कल्पना कीजिए कि वो चीज आपके पास है बस सांसों पर द्यान लगाते लखेंगे फाल्तु की सारी बाते रिमूब हो जाएंगी और एक जगह पर आपका द्यान देगा इससे आपका लक्ष आसान हो जाएगा मिलना आसान हो जाएगा